है वेलकम बैक फ्रेंड, मैं आपको स्वागत करता हूँ Google ad tutorial class in Hindi में, जहाँ पर आपको स्टेप बाय स्टेप आज सीखने को मिलेंगे कि कैसे आप गूगल कीवर्ड प्लानर को इस्तेमाल करके ज़्यादा से ज़्यादा कीवर्ड को आइडिया आप ले सकते हो। फ्रेंड, कीवर्ड रिसर्च करने से पहले आपको ये पता होना चाहिए कि कौन सा वाला कीवर्ड आप आपका बिजनेस के लिए लेना चाहते हो, राइट। कीवर्ड प्लानर यूज करना बहुत ही आसान है। अगर आप यहाँ पर टूल्स पे क्लिक करेंगे, टूल से क्लिक करने के बाद अगर आप कीवर्ड प्लानर पे क्लिक करते हो तो आपके सामने में ऐसे ही दोनों डैशबोर्ड आ जाते हैं। एक तो फाइंड न्यू कीवर्ड, जहां पर आपको नया नया कीवर्ड सीखने को और देखने को मिलेंगे, और यहाँ पर get search volume and forecast, right. तो ये अगर क्लिक करेंगे तो आपको ज्यादा से ज्यादा कीवर्ड की इंफॉर्मेशन, कीवर्ड की सर्च इंफॉर्मेशन और परफॉर्म इन द फ्यूचर कैसे ये काम करेंगे, ये सारे चीज आपको सीखने को मिलेंगे। तो आज हम यहाँ पर एंट्री करेंगे find new keyword. New keyword के बारे में हम डिस्कस करेंगे। तो फ्रेंड, कोई भी एक एड कैंपेन चलाने से पहले अगर आप कीवर्ड के बारे में ज्यादा से ज्यादा इंफॉर्मेशन नहीं लेंगे तो आई होप कि आप कीवर्ड के हिसाब से आप एड कैंपेन नहीं चला पाएंगे। अगर आप बुरा तरीके से कोई भी कीवर्ड सिलेक्शन करेंगे तो ज्यादा पैसा Google Ads की तरफ से आपको कट जाएगा। तो सबसे पहले आपको कीवर्ड नॉलेज होना चाहिए। फ्रेंड, अगर मान के चलिए मेरा जो कीवर्ड है मैं वेडिंग प्लानर का हिसाब से काम करना चाहता हूँ, तो अगर मेरा कीवर्ड अगर वेडिंग प्लानर है और टारगेट लोकेशन बॉस्टन है तो आप टारगेट के हिसाब से आप बॉस्टन सेलेक्ट कर सकते हो, या आप ऑल ओवर यूएसए के अंदर आप सिर्फ वेडिंग प्लानर ओनली बॉस्टन ये आप कीवर्ड लोकेशन मेंशन करके भी आप कीवर्ड सिलेक्ट कर सकते हो। तो चलिए फ्रेंड, मैं टारगेट यूएसए कर दूंगा और इसके साथ साथ मेरा जो लोकेशन कीवर्ड है वो यूज करूंगा बॉस्टन। फ्रेंड, आप जानते हो कि कोई भी कीवर्ड प्लानर से अगर आप कीवर्ड की इंफॉर्मेशन लेना चाहते हो तो विदाउट कोई भी लोकेशन आप हटा दीजिए। फॉर एग्जांपल जैसे वेडिंग प्लानर, ये मेरा सबसे मेन टारगेट वाला गोल है और ये मैं बाद में भी बढ़ा सकता हूँ अगर कीवर्ड का आइडिया मेरा पास आ जाए। फ्रेंड, मैं रिक्वेस्ट करूंगा कि पूरा वीडियो देखिए, क्योंकि यहाँ पर आपको स्टेप बाय स्टेप टेक्निकली और एक्यूरेट और इंडस्ट्री लेवल की जो जॉब ओरिएंटेड हिसाब से जो जैसे प्रैक्टिस चलता है वही हिसाब से आपको कीवर्ड रिसर्च करने के मौका मिल जाएंगे। फ्रेंड, seo हो, digitalmarketing हो या कोई भी अगर आप कुछ भी काम कर रहे हो तो लोग जो सर्च करते हैं वही हिसाब से जो कीवर्ड आता है वो कीवर्ड आपको आइडिया लेना पड़ता है। तो फ्रेंड, आप देखिए वेडिंग प्लानर लिखने से मेरा कुछ इंफॉर्मेशन यहाँ पर दे चुका है। आपको पहले डिसाइड करना होगा कि आप वेडिंग प्लानर के लिए जॉब देना चाहते हो। फ्रेंड, ये जो मैं एग्जांपल बता रहा हूँ ये सिर्फ यहाँ पर एग्जांपल के द्वारा, अगर आपको बिजनेस के रिलेटेड जो भी कीवर्ड आपको मैच हो जाते हैं वो कीवर्ड जरूर चूज करिए। तो यहाँ पर देखिए SaaS related wedding planner in Boston.
लोग इसके साथ साथ ऐसा भी लिखकर भी लोग कीवर्ड सर्च करते हैं। तो चलिए मेन जो है वेडिंग प्लानर की जितना सारे कीवर्ड और आइडिया हो सके वो मुझे गूगल जरूर प्रोवाइड करे। और इसके लिए आपको क्या करना होगा, यहाँ पर आपको वेडिंग प्लानर की जो कीवर्ड है ये आपको सिलेक्ट करना होगा। सिलेक्ट करने के बाद आपको गेट्स जो आइडिया है यहाँ पर क्लिक करने के बाद आपको सामने में एक ऐसा ही डैशबोर्ड आ जाएगा जहां पर आपको कीवर्ड की पूरा का पूरा आइडिया मिल जाएंगे। फ्रेंड यहाँ तक जब कीवर्ड प्लानर की आइडिया है तो सबसे पहले आपको देखना होगा कि आप कौन सा कंट्री के अंदर ये कीवर्ड की इंफॉर्मेशन और डाटा कलेक्ट करना चाहता हूँ। तो फॉर एग्जांपल मैं इंडिया से हूँ, इसलिए लोकेशन जो है मैं इंडिया क्लिक करूंगा। अगर मेरा लैंग्वेज इंग्लिश है तो आप आपको इंग्लिश भी सिलेक्ट करना चाहिए। अगर आपको लैंग्वेज हिंदी भी है तो आप जरूर हिंदी भी क्लिक करिए, राइट। तो फ्रेंड ये कौन सा मतलब लैंग्वेज कैसे तरीके से है, ये काम करते हैं। फॉर एग्जांपल कोई भी आपका एंड्रॉयड मोबाइल फ़ोन के हिसाब से अगर कोई इंग्लिश उस डिवाइस के लैंग्वेज है और उसको सर्च करने के तरीका ऐसा ही है तो आपको ये इंग्लिश लैंग्वेज के डाटा के हिसाब से आपको ये सारे चीज़ दिखाते हैं। अगर आप चाहते हो कि मैं गूगल सर्च पार्टनर की तरफ से भी कोई सर्च रिजल्ट है तो मुझे जरूर दिखाए, तो आप चाहे तो यहाँ पर भी क्लिक करके आप ऐसा इंफॉर्मेशन कलेक्ट कर सकते हो। फ्रेंड यहाँ पर अगर आपको लगता है कि मुझे लास्ट जो ट्वेल्थ मंथ आई मीन एक साल की जो डाटा है वो मुझे चाहिए तो आप ये कर सकते हो। अगर आपको लगता है कि मुझे लास्ट मंथ की जो डाटा है वो मुझे चाहिए, तो देखिए फ्रेंड अगर मैं लास्ट मंथ तक मैं डाटा क्लिक करूंगा तो ये शायद आपको लिए एक नया ऑप्शन ओपन हो जाएगा। सो फ्रेंड यहाँ पर only for keyword text, top competition, ad impression share और top of page bid, low range, page read, ये हिसाब से आप ये सारे चीज कर सकते हो। ऑर्गेनिक एवरेज पोजीशन के हिसाब से आप भी ये कर सकते हो। तो चलिए फ्रेंड यहाँ पर जो मैंने लिखा कि ब्रॉडली रिलेटेड आइडियाज जो है वो मुझे यहाँ पर रहने दिया, राइट। ये सारे चीज करने के बाद आप ये कर सकते हो। फ्रेंड आपका जो कीवर्ड है, कीवर्ड कितना सारे कीवर्ड है आप देख सकते हैं कि यहाँ पर 72 कीवर्ड गूगल आपने दे दिया। इससे आपको जो अच्छा लगता है आप जरूर उठा लीजिए। ये कीवर्ड के सारे के सारे डाटा आप डाउनलोड करने के लिए आपको क्या करना होगा, आपको कुछ नहीं, सिर्फ आपको डाउनलोड कीवर्ड ये आपको क्लिक करना होगा। जब भी आप डाउनलोड कीवर्ड क्लिक करेंगे तो गूगल आपको एक एक्सेल फाइल के हिसाब से आपको कीवर्ड की डाउनलोड करने के लिए मौका देता है, जो आपका कंप्यूटर की जो डाउनलोड ऑप्शन है वहां पर आपको मिल जाता है। तो फ्रेंड अगर आप कीवर्ड कहां पर डाउनलोड है ये जानने के लिए आपको शो इन फोल्डर ये करिए और ये करने के बाद आपको सामने में आ जाते हैं कीवर्ड के सारे डिटेल्स। अब आपको डिसाइड करना है कि कौन सा कीवर्ड आपको लेना अच्छा है और कौन सा कीवर्ड आपको लेना बुरा हो जाएगा, प्राइस के हिसाब से और सर्च वॉल्यूम के हिसाब से भी आप देखिए। फ्रेंड अगर आपको कीवर्ड अच्छा है पर सर्च वॉल्यूम भी बहुत अच्छा है पर प्राइस बहुत महंगा है, तो आप प्लीज इसके साथ साथ आपको वेबसाइट की ऑप्टिमाइज करिए, वेबसाइट की टाइटल थोड़ा सा कीवर्ड के ऊपर रखिए, कंटेंट भी कीवर्ड के ऊपर डेवलप करिए और आपका मेटा डिस्क्रिप्शन और टाइटल के हिसाब से आप कीवर्ड एनालाइज करेंगे तो आई होप आपको प्राइस जो है यहाँ पर टेन रुपीज या ट्वेंटी नाइन रुपीज करके दिखा रहे, ये भी आपको लो कॉस्ट के अंदर मिल जाएगा। फ्रेंड मैं एक प्रोफेशनल पीपीसी एक्सपर्ट हूँ, डिजिटल marketing के ऊपर काम करता हूँ। अगर आपको गूगल एड्स कैंपेन चलाना है, एड्स कैंपेन के सपोर्ट की जरूरत है, एड कैंपेन चलाने से ज्यादा से ज्यादा पैसे कट रहे, तो प्लीज यहाँ पर जो नंबर देख रहे हैं, ये नंबर से कॉल करके भी मेरे साथ बातचीत कर सकते हैं। तो फ्रेंड आप देख सकते हैं कि यहाँ पर कुछ वेडिंग डेकोरेशन के लिए भी लोग हायर करते हैं, ये कैसे हम एक वेडिंग डेकोरेशन करने के लिए लोगों को बुलाएंगे। वेडिंग कंसल्ट ये जो है ये भी आप ले सकते हो, वेडिंग प्लानर जो है ये भी आप ले सकते हो, वेडिंग प्लानर नियर मी ये भी है, ये भी आप करके सिलेक्ट कर सकते हो। तो wedding on budget, wedding on planner cost, budget management, ये सारे चीज ले सकते हो। फ्रेंड ये सिर्फ एड कैंपेन के चलाने के लिए आपको कीवर्ड आइडिया नहीं देता है। अगर आपको वेबसाइट के कंटेंट लिखने के लिए भी कीवर्ड की जरूरत है, कीवर्ड के आइडिया की जरूरत है, तो आप ये यहाँ से एक कीवर्ड लेकर आपको वेबसाइट की ब्लॉग प्रमोशन कर सकते हो यही कीवर्ड के लेकर। अगर आप चाहते हो कि लग्जरी वेडिंग प्लानर के हिसाब से आप एक कंटेंट लिखना चाहते हो या बेस्ट ऑफ बेस्ट आप आपका वेबसाइट की ब्लॉग आप सिर्फ वेडिंग प्लानर के हिसाब से रखना चाहते हो, तो हाउ टू फाइंड ये वाला luxury wedding planner in India, right friend. तो अगर आपको ऐसा ही तरीके से एक ब्लॉग लिखना है तो आप लग्जरी वेडिंग प्लानर जो है ये कीवर्ड के हिसाब से आप काम कर सकते हो। फ्रेंड यही कीवर्ड अगर आप लिखेंगे तो आपको कितना ट्रैफिक मंथली या ईयरली मिल सकते हैं, ये आइडिया आपको जरूर मिल जाएंगे। तो फ्रेंड आप देखिए ये मंथली हिसाब से है, मैंने यहाँ पर कीवर्ड जो है यहाँ पर मैंने दिस मंथ के हिसाब से मैंने सर्च किया था। तो यहाँ पर लग्जरी वेडिंग प्लानर अगर कीवर्ड लिखेंगे और एक गूगल टॉप पेज में रैंक करते हैं तो आई होप आपको 100 से 1000 तक मंथली विजिटर मिल जाएंगे, जिसका एड कैंपेन जो प्राइस है eight rupees to thirty one rupees तक इसका मिनिमम और मैक्सिमम रेंज है। तो आई होप कि फ्रेंड वेडिंग सॉरी फ्रेंड अगर आप कीवर्ड प्लानर यूज करते हो तो सिर्फ के सिर्फ आपको एड कैंपेन की आइडिया नहीं देते। अगर आप ब्लॉग भी लिखना चाहते हो, कीवर्ड के ऊपर काम भी करना चाहते हो, इन फ्यूचर seo के लेकर भी आप यही कीवर्ड लेकर काम करना चाहते हो, तो यहाँ पर ये आइडिया आप ले सकते हो। अरे बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट है। तो फ्रेंड आई होप कि मैं आपको पूरा डिटेल्स दे पाया हूँ कि गूगल कीवर्ड प्लानर कैसे यूज करना चाहिए, how to use Google keyword planner, और ये यूज करके आप कैसे फायदा ले सकते हो, कैसे आप एक कीवर्ड के ऊपर सारे के सारे डाटा आप ले सकते हो, तो ये आपको पूरा समझ में आ चुका है। तो फ्रेंड ऐसा ही तरीके से आप कीवर्ड के आइडिया ले लीजिए, ब्लॉग लिखिए, आर्टिकल लिखिए, पोस्ट करिए, आपका वेबसाइट के डेवलप करिए, आपके वेबसाइट की कंटेंट भी लिखिए यही कीवर्ड इस्तेमाल करके, और यही कीवर्ड यूज करके आप ज्यादा से ज्यादा Google Ads कैंपेन चलाकर इसको फायदा ले लीजिए। फ्रेंड ऐसा ही वीडियो पार्ट डे आपको Google Ads, adwords, PPC class आपको मिलते रहेंगे और बिल्कुल आपको Google Ads in Hindi में मिलते रहेगा। तो आप प्लीज मेरा चैनल सब्सक्राइब करिए और मेरा साथ जुड़ते रहिए। Thank you so much friend, अपने इंपॉर्टेंट टाइम दिया इसलिए आपको बहुत बहुत शुक्रिया। मिलते हैं नए एक वीडियो के साथ, तब तक आप हैप्पी रहिए, खुश रहिए। जय हिंद, वंदे मातरम।